हेलो, नमस्ते, वेलकम और welcome back to my channel. मेरा नाम है रसिका। मैं फ़िलहाल अभी थर्ड ईयर में हूँ और मैं अपनी MBBS Bashkir state medical university से कर रही हूँ जो कि रशिया में है। तो टाइटल से आप समझ ही गए होंगे कि आज का वीडियो किस टॉपिक पे होने वाला है। तो इस वीडियो के एंड तक आपको मंथली बजट से रिलेटेड कोई डाउट नहीं रह जाएगा, I promise.
मेरा आप सभी से एक क्वेश्चन है कि जब भी आप यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर रहे होते हो, मंथली बजट जो होता है वो आपका मेन कंसर्न होता है या नहीं होता? क्योंकि हमें इंटरनेट पे जितनी भी इंफॉर्मेशन मिलती है बजट से रिलेटेड, मंथली बजट से रिलेटेड, वो एकदम हवा हवाई होती है। कहीं बोल दिया जाता है आठ हज़ार में होता है, कहीं बोल दिया जाता है दस हज़ार में होता है। बट आज आप एक स्टूडेंट से सुनोगे कि किन किन चीज़ों पे पैसा आपका मंथली खर्च होता है और कितना होता है और एडिशनल कितना लगता है। तो वीडियो एंड तक आप ज़रूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप चैनल पे नए हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।
फर्स्ट फैक्टर के बारे में अभी हम डिस्कस करते हैं। फर्स्ट फैक्टर है हमारा transportation. तो यहाँ पे दो तरीके के transportation हम यूज़ कर सकते हैं, एक है पब्लिक ट्रांसपोर्ट और दूसरा है कि हम कैब ले रहे हैं या कुछ ले रहे हैं जो कि प्राइवेट कंपनीज होती है और उसके व्हीकल्स वाया हम जा रहे हैं पर्सनली। तो जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है हम 90% ऑफ द टाइम यूज़ करते हैं क्योंकि वो चीपर होता है, कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है एंड पैसे काफ़ी अमाउंट ऑफ लाइक चीपर, मतलब वही हो गया कि पैसे सेव हो रहा है, but there is also way to save in it जो कि मैं आपको बाद में बताऊंगी। और जो कैब है वो हम ten percent of time use करते हैं कि जब हमें काफ़ी इमरजेंसी हो उस टाइम पे हम वो यूज़ कर सकते हैं। और उसके रेट्स के बारे में हम बात करें तो इंडिया जैसे ही रेट होता है, जैसे उन इंडिया में ऊबर का रेट हो गया, ओला का रेट हो गया, सेम वैसा ही होता है, डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। और अगर मैं बात करूँ टिप की, यहाँ पे जो मैंने बोला कि बस में और भी पैसे हम कैसे सेव कर सकते हैं, तो वो मैं बता देती हूँ। अगर आप न्यू कमर हो तो आपको ये बहुत हेल्प करेगा। ये है मेरा टिंकॉफ का कार्ड और ये है मेरा अलगा कार्ड। तो अगर ये टिंकॉफ का कार्ड मैं बस में टैप करती हूँ तो मेरे थर्टी फाइव रूबल या थर्टी थ्री रूबल कटते हैं। अगर मैं उसी जगह अलगा कार्ड टैप करूँ तो मेरे ट्वेंटी एट रूबल कटेंगे। और रही बात ये मिलेगा कहाँ, आपके आसपास जो भी रेसिडेंशियल एरिया में आप रह रहे हो तो वहाँ पे बैराम होगा या तो बस में कंडक्टर होगी, आप उसको भी पूछ सकते हो इस कार्ड के लिए। Hundred rouble I guess charge करते हैं इसके लिए, बट ये आपके बहुत पैसे सेव करता है। नेक्स्ट ट्रैवलिंग के बारे में बात करें कि कितने लगते हैं ट्रैवलिंग में, तो that is three thousand to four thousand a month. हम बात करते हैं हमारे second factor that is fooding के बारे में। तो फूडिंग को मैं दो कैटेगरीज में कैरेक्टराइज किया गया है यहाँ पे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। जस्ट किडिंग। लाइक मैंने फूडिंग को दो चीज़ों में डिवाइड कर दिया है।
फर्स्ट की ग्रोसरीज। तो ग्रोसरीज जो है लाइक 2000 से 3000 की रेंज में आपकी हो सकती है, डिपेंडिंग ऑन कि कई बार ज़्यादा भी लग जाता है, कम भी लग जाता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि पिछले मंथ का कुछ स्टफ़ हमारे पास अगले मंथ में बच जाता है, और कई बार कितने लोग एक साथ खाना बना रहे हैं उस पर भी डिपेंड करता है। और दूसरी चीज़ है हमारे डे, डेली एसेंशियल्स, जिसमें वेजिटेबल्स भी हो गए, क्योंकि जनरली कोल्ड कंट्री है, अगर हम बाहर टोमेटोज़ रखेंगे, वैसे भी टोमेटोज़ बहुत महंगे आते हैं, बाहर रखेंगे फ्रोज़न, पूरे फ्रोज़न हो जाएंगे, उसे हम किसी के मुंह पे फेंक के भी मार सकते हैं। और अगर हम अंदर रखेंगे तो बहुत सी बार पॉसिबिलिटीज़ होती है कि ख़राब हो जाए, तो वो डेली बेसिस पे ही लाने होते हैं, तो उसका चार्ज होता है like two thousand to three thousand again. और कई बार ऐसा भी होता है कि हम बाहर खा रहे हैं तो ऑन एन एवरेज हमारे फूडिंग का कॉस्ट जो पड़ जाता है हमें यहाँ पे वो है six thousand on an average की मैं बात कर रही हूँ। अभी हम अपने तीसरे फैक्टर के बारे में बात करते हैं, that is shopping और पर्सनल एक्सपेंसेस। तो काफ़ी चीज़ चीज़ें इसमें हो सकती है शॉपिंग में, वेदर क्लोथिंग हो सकती है, पर्सनल एक्सपेंसेस में आपके स्किन केयर आ गया, काफ़ी सारी चीज़ें आ गई। तो मैं अपने हिसाब से बता रही हूँ, लाइक मुझे कितना लगता है उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ, तो आप अपने हिसाब से चीज़ें सेट कर सकते हो। बहुत लोगों को लाइक बहुत अच्छी अच्छी आदत होती है बाहर जाके फ्रेश हवा लेने की या कुछ लेने की, तो वो लोग अपना देख ले, ठीक है। तो मैं स्किन केयर, मतलब मैं अपने हिसाब से अगर बता रही हूँ तो मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूँगी। स्किन केयर, हेयर केयर, ये सारी चीज़ें मैंने इंडिया से ला ली थी इस बारी। तो इस बारी मेरा पर्सनल एक्सपेंसेस में like I guess zero rouble cut रहा है। एंड शॉपिंग की अगर बात की जाए तो मैं लाइक थोड़ा अवॉइड कर रही हूँ अभी, तो like one thousand on an average लगता है। And it is not essential कि हर महीने लगेगा, कभी कभार किसी किसी महीने में तो चलता है यार। अभी हम बात करते हैं अपने चौथे फैक्टर के बारे में, that is additional expenses. अब एडिशनल एक्सपेंसेस क्या चीज़ है यार, कि देखो कई बार ऐसा होता है कि आपके फ्रेंड का बर्थडे, कई बार ऐसा होता है आपका बर्थडे है, तो it is give and take, है ना। तो कई बार ऐसा होता है कि आप कहीं रैंडम प्लान बना के बाहर चले गए, तो इनमें कुछ पैसे लग जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आप ट्रैवल कर रहे हो, जिस सिटी में रह रहे हो उससे थोड़ा आगे बढ़ना चाहते हो, ट्रैवल करना चाहते हो, मॉस्को, पीटर्सबर्ग और ये सारी चीज़ें, तो आपका खर्चा भी उसी हिसाब से लगेगा। तो आपको एक अपने पेरेंट्स के साथ इस चीज़ों से रिलेटेड ट्रांसपेरेंसी रखनी पड़ेगी। ही मैं बात करती हूँ ऑन एन एवरेज में मुझे कितना पैसा लगता है मंथ में, एक मंथ में, तो वो दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के रेंज में वैरी करता है डिपेंडिंग ऑन द मंथ.
जैसे जनवरी है, जनवरी में पूरी एक वीक छुट्टियाँ थी हमें, और अभी भी हमारा लाइक सेमेस्टर एंड हुआ है, एक ही वीक हम लोग क्लास गए, सेमेस्टर एंड हुआ है एंड उसके बाद एग्ज़ाम्स है, तो एग्ज़ाम में भी एक दो दिन जाएंगे, तो जनवरी में बहुत कम खर्चा हो रहा है मेरा। तो यही चीज़ें होती है। बहुत से मंथ ऐसे होते हैं कि ये वाली रेंज में होते हैं, बहुत से मंथ ऐसे होते हैं ये वाली रेंज में होते हैं, तो डिपेंडिंग ऑन मंथ, बट पंद्रह हज़ार से ज़्यादा मेरा खर्चा नहीं होता। अब यहाँ पे और एक मैं टिप देना चाहूँगी अपने तरफ से, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका खर्चा ज़रूरत से ज़्यादा हो रहा है, और ये हमें पता ही चल जाता है कुछ टाइम रहने के बाद यहाँ पे कि हम ज़रूरत से ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, तो आप जो भी कार्ड यूज़ करते हैं जिस भी बैंक का, उस एप्लीकेशन में आप जा सकते हैं। वहाँ पे होता है एक सेटिंग होती है कि आप लिमिट लगा सकते हो, वीकली लगा लो, डेली लगा डेली वाली लगा सकते हो, वीक वाली लगा सकते हो, ईयर वाली लगा सकते हो। तो ईयर की तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है, डे या वीक की आप लगा सकते हो अकॉर्डिंग टू कि आपको पता ही होता है एक स्टैंडर्ड अमाउंट पर डे या पर वीक का कितना लगता है, उस हिसाब से आप लगा लो। और इसी के साथ शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, इतना प्यार देने के लिए, और अगर प्यार दे ही रहे हो तो और प्यार दो, आ, जितना दोगे उतना कम। गाइस एक चीज़ मैं बोलना भूल गई थी, दैट इज़ कि आपका जो Monthly Expenses है वो इस पर भी डिपेंड करता है कि आप कौन सी सिटी चूज़ कर रहे हो। जैसे मैं ऊफा में रहती हूँ तो ये ऊफा का एक्सपेंडिचर हो गया, ऊफा के रेंज में जितनी भी सिटीज़ है उसमें इतना ही सेम ही लगेगा, बट बहुत सी सिटीज़ ऐसी होती है जो एक्सपेंसिव होती है, जैसे कज़ान हो गया, सेंट पीटर्सबर्ग हो गया, तो ये सारी सिटीज़ एक्सपेंसिव है, तो यहाँ का खर्चा भी वैसे ही होगा, तो आपको उस हिसाब से अपना बजट लगाना पड़ेगा। जब आप टोटल कॉस्ट की एडिशन करते बैठ रहे होगे डायरी में, तो ये भी ऐड करना ज़रूरी है कि आप उस सिटी का बजट ले पाओगे या नहीं, तो उसी हिसाब से आप यूनिवर्सिटी चूज़ कर सकते हो। Thank you so much.